घूंघट ऊपर उठा लो बेटा, सब घर वाले ही है। ये कौन है रे?
रास्ता में इसकी बीबी खो गई सर।
दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में रिलीज एक कमाल की मूवी जिसका नाम है laapataa ladies, और ये आपको जरूर पसंद आएगी, इसलिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब, इससे आपका भी फायदा और मेरा भी। तो मूवी की शुरुआत में हमें 2001 का सीन दिखाया जाता है, जहां हम देखते हैं गांव के कपल की शादी के बाद विदाई हो रही होती है, जिसमें लड़के का नाम दीपक होता है और लड़की का नाम फूल देवी होता है। असल में दीपक की शादी को हुए दो दिन बीत चुके थे और उसके परिवार वाले शादी के बाद ही चले गए थे, पर फूल देवी की दादी की इच्छा थी कि वो यहाँ पर पूजा करके ही जाए, इसलिए पूजा खत्म होने के बाद दीपक और फूल घर जा रहे थे। फूल की माँ उससे कहती है, अब तुम्हारी शादी हो गई है, इसलिए अब अपना घूंघट ऊपर मत करना। जिसके बाद दीपक और फूल अपने घर जाने के लिए चल देते हैं। पहले ये दोनों बस में सफर करके एक स्टेशन पर पहुंचते हैं और रास्ते में दीपक फूल की ज्वेलरी उतरवा लेता है ताकि वो उसे अपने पास सेफ रख सके। इसके बाद ये लोग एक गांव से ट्रेन पकड़ते हैं जिसमें काफी ज्यादा भीड़ थी, और वहां दीपक देखता है कि उस डब्बे में तो पहले से ही एक शादीशुदा जोड़ा बैठा है और दुल्हन की ड्रेस भी लगभग सेम ही है। दीपक फूल को सीट पर बैठा देता है और साइड में खड़ा हो जाता है। तब वहां पर एक दूल्हे प्रदीप की मां पूछती है कि तुम भी शादी करके आए हो तो दहेज में क्या मिला, और वो अपने बारे में बताने लगती है कि हमें तो बाइक और कैश सब कुछ मिला, पर प्रदीप तो अपने ससुराल वालों से अभी भी नाराज था क्योंकि उसे थोड़ा और दहेज चाहिए था। फिर प्रदीप की मां दीपक से पूछती है कि अब तुम बताओ, जिसका दीपक कोई जवाब नहीं देता, और प्रदीप की मां कहती कि जरूर लड़के में ही खोट होगी, जिसके थोड़ी देर बाद दीपक को भी सीट मिल जाती है। तब दीपक को टॉयलेट जाना था तो वो फूल को बताकर टॉयलेट जाता है। तभी वो ट्रेन स्टेशन पर रुकती है और ट्रेन में भीड़ घुस जाती है और धीरे धीरे करके फूल देवी साइड में खिड़की के पास पहुंच जाती है। फिर प्रदीप भी उसी सीट पर बैठ जाता है और उसकी वाइफ भी उसी के साथ थी, और भीड़ के कारण दीपक को साइड में बैठना पड़ता है। अब रात को दीपक का स्टेशन आ गया था, इसलिए दीपक फूल देवी समझकर प्रदीप की बीवी को अपने साथ ले जाता है और मामला गौतम गंभीर हो जाता है और प्रदीप की बीवी घूंघट के कारण देख नहीं पाती और नीचे उतर जाती है। तभी प्रदीप की बीवी को समझ आता है कि ये तो उसका पति नहीं है, इसके बावजूद वो दीपक को बिना बताए उसके साथ चल देती है। अब वो ऐसा क्यों करती है वो हमें आगे पता चलेगा। फिर दीपक अपने गांव पहुंच जाता है जहां उसके दोस्त उसका बैंड बाजे के साथ स्वागत करते हैं।
आपकी बहू।
नहीं चाची आ गई।
हैं। फिर दीपक खुशी खुशी अपनी बीवी के साथ घर जाता है। तब दीपक की मां दोनों की आरती करती है और फिर दुल्हन को घूंघट उठाने के लिए कहती है। अब जैसी वो लड़की घूंघट उठाती है तो सब उसका चेहरा देखकर चौंक जाते हैं, क्योंकि यहाँ तो फूल देवी की जगह कोई और आ गई थी। तब वो लड़की बताती है कि मेरा नाम पुष्पा है और मैं गलती से दीपक के साथ आ गई हूँ और इस घूंघट और अंधेरे के कारण पता ही नहीं चला और उसे अपना पति समझकर उसके साथ यहाँ आ गई। पर दीपक के पापा उसे खूब डांटते हैं कि कोई सामान की तरह अपनी बीवी को कैसे भूल सकता
बात तो सही है।
है। और यह सुनकर दीपक चिंता में पड़ जाता है कि अब उसकी फूल का क्या हाल हो रहा होगा, क्योंकि उसे तो पता ही नहीं है कि दीपक ट्रेन से उतर चुका है। फिर दीपक के घर वाले पुष्पा से उसके गांव के बारे में पूछते हैं तो वह कहती हैं कि वह गंगापुर की रहने वाली है, लेकिन वहां तो गंगापुर नाम के कई सारे गांव थे और पुष्पा को तो अपने ससुराल का भी पता नहीं था कि वह कहाँ है। वह तो बस अपने पति का नाम प्रदीप बताती है। साथ ही उसके पास एक नंबर भी था जो वह दीपक को दे देती है, लेकिन वह नंबर भी बार बार गलत ही बता रही थी। अब दीपक की मां कहती है कि जब तक इसके घर का पता नहीं चल जाता, पुष्पा यही दीपक की भाभी के कमरे में रहेंगी और दीपक और उसके सारे दोस्त फूल देवी को रेलवे स्टेशन ढूंढने चल देते हैं। फिर जब फूल देवी की ट्रेन में आंख खुलती है तो वहां दीपक नहीं था, इसलिए वो ट्रेन से नीचे उतर जाती है, पर उसे दीपक कहीं भी नहीं मिलता और यहाँ प्रदीप भी अपनी बीवी को ढूंढता है, पर वो भी गायब थी। पर प्रदीप की बातों से समझ आता है कि उसको तो अपनी बीवी के जाने का कोई गम ही नहीं है। उसका कहना था कि अब तो दहेज मिल ही चुका है, इसलिए बीवी मिले ना मिले क्या दिक्कत है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम पुष्पा को देखते हैं जो अपने बैग में से एक फोन निकालती है और उसमें से सिम निकाल कर जला देती है, यानी कि ये पुष्पा सबसे कुछ छुपा रही है। और इधर फूल देवी स्टेशन पर बिल्कुल अकेली थी और बहुत ही ज्यादा डर रही थी। अब सुबह हो जाती है जहां फूल को एक आदमी मिलता है और फूल भागने लगती है। तब वो एक छोटू नाम के लड़के से टकराती है और वो छोटू बताता है कि इस आदमी से डरो मत, ये अच्छा आदमी है। फिर फूल कहती है कि वो स्टेशन पर खो गई है और छोटू उसे स्टेशन मास्टर के पास ले जाता है। स्टेशन मास्टर उसे उसके ससुराल के गांव का नाम पूछता है, पर फूल को तो पता ही नहीं था। फिर वो उससे उसके पति का नाम पूछता है, पर फूल नाम लेने से मना करती है कि वो पति का नाम नहीं लेते सकती, इसलिए वो अपनी मेहंदी दिखा देती है, जिससे मास्टर को पता चलता है कि उसका नाम दीपक है। फिर फूल कहती है कि उस गांव का नाम किसी फूल से था और यहाँ इन्हें कुछ भी समझ नहीं आता कि ये किस गांव की बात कर रही है। तब स्टेशन मास्टर उसे पुलिस के पास जाने के लिए कहते हैं, पर फूल मना कर देती है कि वहां जाने से डर लगता है।
जिसके बाद छोटू उसे एक दादी के पास ले जाता है कि अब तो तुम्हारी मदद वही कर सकती है और वो स्टेशन पर चाय समोसा के स्टॉल चलाती है। अब दादी फूल की कहानी सुनती है और कहती है कि जरूर तेरा पति तुझे छोड़कर भाग गया होगा क्योंकि उसने सुहागरात मनाली गहने भी ले लिए, इसलिए उसने अब तुझे छोड़ दिया। पर फूल कहते कि नहीं, मुझे उन पर विश्वास है कि वो मुझे ढूंढ रहे होंगे। जिस पर दादी फूल की मदद करने के लिए मान जाती है और वो फूल को दुकान पर तब तक काम करने के लिए लगा देती है। इधर अब फूल का पता लगाने के लिए दीपक अपने दोस्तों के साथ पुलिस स्टेशन जाता है और इंस्पेक्टर श्याम को सब कुछ बताने लगता है। तब शाम को तो लगता है कि वो लड़की सारी ज्वेलरी लेकर खुद ही भाग गई होगी, पर दीपक कहता है कि नहीं, गहन तो मेरे पास ही है। फिर श्याम पूछता है कि वो जो लड़की तुम्हारे साथ आई है उस पर गहने है क्या? तो दीपक कहता कि हाँ, उसके पास तो अच्छी खासी ज्वेलरी है, जिससे शाम को उस पर शक होता है। दीपक फूल की फोटो दिखाता है और फोटो देखते श्याम दीपक का मजाक बनाने लगता है, क्योंकि फोटो में तो इतना बड़ा घूंघट था और ये केस भी सबसे अनोखा था जहां दूल्हा दुल्हन ही बदल लाया हो। अब इंस्पेक्टर दीपक से कहता है कि कल पुष्पा को लेकर थाने आना और वो केस को सॉल्व करने की सोचता है। हालांकि सबसे बड़ी चुनौती तो ये थी कि वो फूल को पहचानेगा कैसे। इधर हम प्रदीप को देखते हैं जो अपनी बीवी की मिसिंग कंप्लेंट लिखवाने आता है और यहाँ पता चलता है कि ये तो प्रदीप की दूसरी शादी थी क्योंकि पहली वाली को तो उसने जिंदा जला दिया था, पर यह बात कोर्ट में प्रूफ नहीं हुई थी। इसके बाद जब यह दीपक अपने घर आता है तो यहाँ घर वालों ने बवाल मचा रखा था कि पुष्पा कहीं गायब हो गई है। तब थोड़ी देर बाद पुष्पा आ जाती है और कहती है कि मैं मंदिर गई थी, जिस पर दीपक कहता है कि कल तुम्हें थाने भी चलना पड़ेगा और यह सुनकर पुष्पा डर जाती है। इधर थाने में श्याम इसी केस पर काम कर रहा होता है और उसे दूसरे गांव से सेम ऐसा ही केस मिलता है जो था प्रदीप का, बस उसमें लड़की का नाम जया बताया हुआ था, इसलिए वो सोचता है कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। यहाँ हम रात के टाइम पुष्पा को देखते हैं जो अपने फोन में नया सिम डालती है, जो वो मंदिर जाने के बहाने लेकर आई थी और फिर उससे कहीं बात करती है। इधर अगले दिन फूल को दादी कहती है कि तू पुलिस को जाकर सब बता दे, क्या पता कुछ पता चल जाए, पर फूल मना करती है कि नहीं, मेरे पति आते ही होंगे मुझे ढूंढते हुए। फिर हम या पुष्पा को देखते हैं जो दीपक की भाभी से बात करती है और उनसे दोस्ती बढ़ा लेती है। यहाँ बातों के दौरान ही पता चलता है कि दीपक की भाभी को ड्राइंग का शौक है, लेकिन वो शादी करने के बाद ड्राइंग से दूर हो गई। फिर वह पुष्पा के हाथ पर जया नाम का टैटू देखती है, यानी कि पुष्पा यहाँ अपना नाम छुपा कर रह रही है। तभी सीन चेंज होता है और पुष्पा और दीपक थाने आते हैं और इंस्पेक्टर श्याम पुष्पा से सवाल जवाब करने लगते हैं कि तुम्हारा घर कहाँ है।
ससुराल कहाँ है, जिनमें से आधे सवालों के जवाब पुष्पा कहती है कि मुझे नहीं पता और यह सब देखकर श्याम का शक पुष्पा पर बढ़ जाता है कि ये ज़रूर कुछ तो छुपा रही है। फिर वो पुष्पा से बॉडी पर बने निशान के बारे में पूछता है, जिस पर पुष्पा उन्हें अपने हाथ का लिखा नाम दिखा दिया है। पर उसने अब जया को श्रेया में बदल दिया था और वह बहाना बना देती है कि मेरे दादा मुझे श्रेया नाम से बुलाते थे, इसलिए ये नाम लिखवाया है। तब शाम उसकी फोटो लेने को बोलता है, पर पुष्पा मना कर देती है। हमारे घर की औरतें ऐसे फोटो नहीं खिंचवाती और श्याम उसे जाने के लिए कह देता है, लेकिन तब भी वो पीछे से आवाज मारता है। जया और पुष्पा मुड़ जाती है, जिससे श्याम समझ जाता है कि यहाँ गड़बड़ यही कर रही है। यहाँ हम दादी को फूल के साथ देखते हैं, जहाँ वो अपने बारे में सच बताती है कि मेरे पति और बेटे को मैंने घर से निकाल दिया क्योंकि वह दारू पीकर मुझे ही मारते थे, इसलिए वह अब अकेली ही रहती है। अब अगले दिन फूल दादी के स्टॉल पर कलाकंद मिठाई बनाती है, जो कि लोगों को खूब पसंद भी आती है और पूरी मिठाई ही बिक जाती है। ऐसे करते करते कुछ दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि अब श्याम पुष्पा का पीछा करने लगा है कि वो कहाँ जाती है, किससे बात करती है और उसे पता चलता है कि पुष्पा ने पहले अपने कुछ गहने बेचे, फिर उसने पांच हजार के पांच बार मनी ऑर्डर किसी हिमा को किए हैं और श्याम इसी बारे में सोचने लगता है कि ये करना क्या चाह रही है। वहीं हम पुष्पा को देखते हैं जो खेत में थी और उससे बात करने के लिए दीपक का दोस्त मनोहर आता है और यहाँ बातों के दौरान पता चलता है कि पुष्पा पढ़ी लिखी लड़की है। तभी वहाँ दीपक के पापा आकर मनोहर से कहते हैं कि कीटनाशक छिड़कना होगा वरना ये कीड़े फसल खराब कर देंगे। पर पुष्पा कहती हैं कि इससे तो फसल के पोषक तत्व भी खराब हो जाएंगे, इसलिए वो एक आसान सलूशन बताती है जिससे फसल कीड़ों से बच जाएगी। और हमें समझ आता है कि पुष्पा किसानी के बारे में काफी कुछ जानती है। यहाँ दीपक के दोस्तों के कहने पर दीपक एम एल ए से मिलने जाता है कि आप मेरी बीवी को ढूंढवा दीजिए, पर वहां एम एल ए तो उल्टा दीपक के नाम पर ही सामने वाली पार्टी को एक किडनैपर बता देता है कि उन्होंने दीपक की बीवी को किडनैप करवा दिया और कोई भी उसकी मदद नहीं करता। अब एक दिन पुष्पा का फोन दीपक के भतीजे के हाथ में लग जाता है। तब पुष्पा उसे फोन में गेम खेलने का लालच देकर चुप रहने के लिए कह दिया है। तभी उसकी नज़र दीपक की भाभी की बनाई फोटो पर पड़ती है और वह उसकी खूब तारीफ करती है कि आपको तो अभी भी ड्राइंग करनी चाहिए। फिर जब रात को दीपक और उसके दो शराब पी रहे होते हैं, तब उसका दोस्त कहता है कि अब तो फूल देवी को गायब हुए काफी दिन बीत चुके हैं, क्या पता उसके साथ किसने क्या कर दिया हो। इसी बात को लेकर दीपक की अपनी दोस्तों से लड़ाई हो जाती है, जिसके बाद नशे में दीपक घर आता है और पुष्पा उसे संभाल लेती है। दीपक बार बार फूल का ही नाम लिए जा रहा था। अगले दिन पुष्पा सीधा दीपक की भाभी से कहती है, क्या आप किसी की भी पेंटिंग बना लेती है?
तो फूल की बना दो और ये बात किसी को मत बताना। इधर थाने में अब दूसरे गांव के थाने से फैक्स आता है जिसमें पुष्पा की फोटो थी और यहाँ पता चलता है कि उसका असली नाम तो जया है, जिसको देखकर श्याम जया को पकड़ने चल देता है और वह सारी बात दीपक को बता देता है कि ये जानबूझकर अपनी पहचान छुपाए बैठी थी, जिसे जानकर दीपक जया को अरेस्ट करने के लिए कहता है और जया की एक बार भी नहीं सुनता कि वह कहना क्या चाहती है। अब जया को ये लोग थाने में ले जाकर बंद कर देते हैं और दूसरे थाने वाले को बता देते हैं कि लड़की मिल गई है, इसे ले जाइए। यहाँ दीपक के पास उसके दोस्त आते हैं और बताते हैं कि वो लड़की धोखेबाज नहीं है, बल्कि उसने तो फूल को ढूंढने के लिए पोस्टर छपवाए हैं और फूल की फोटो उसने तुम्हारी भाभी से बनवाई क्योंकि तुम्हारी भाभी ने फूल को तुम्हारी शादी में देखा था। अगले सीन में हम फूल को देखते हैं जिसे उसका पोस्टर मिलता है और उसमें गांव का एड्रेस लिखा था। गांव का नाम था सूरजमुखी, जिसके बाद स्टेशन मास्टर उसी गांव में जाने वाली ट्रेन में उसे बैठा देते हैं। अब इधर दीपक सीधा थाने चला जाता है और वहां वो जैसे सच्चाई पूछता है कि आखिर तुम यहां पर क्यों छुपी हुई थी, जिस पर वो बताती कि मैंने ट्वेल्थ में टॉप किया था और वो आगे देहरादून जाकर ऑर्गेनिक फार्मिंग की पढ़ाई करना चाहती थी, पर उसके घरवालों ने उसकी शादी जबरदस्ती तय करवा दी और उसके दहेज के लिए सारी खेती की जमीन भी बेच दी। जिसके बाद शादी से दो दिन पहले उसे पता चला था कि लड़के ने अपनी पहली पत्नी को दहेज के कारण मार दिया था, पर अपने माँ बाप की हालत देखकर वो चुप रही। फिर वो बताती है कि जब दीपक ने उसे ट्रेन से चलने के लिए कहा तो वो ये सोचकर चुप रही कि मौका मिलते ही वो अपनी पढ़ाई के लिए देहरादून चली जाएगी, इसलिए वो अब तक अपनी कजन हेमा को पैसे भेजती जा रही थी। फिर वो कहती है कि मैं कल ही देहरादून जा रही थी, लेकिन दीपक नशे में फूल के लिए परेशान था, जिसे देखकर मैंने पोस्टर छपवा दिए ताकि ये फूल से मिल पाए और उसमें मेरा नंबर था। तभी वो श्याम को अपना फोन चेक करने के लिए कहती है और उसमें स्टेशन मास्टर की कॉल आई हुई थी, जिससे पता चलता है कि फूल उनके गांव पहुंचने वाली है और ये सुनते ही दीपक फूल को लेने चल देता है, जहां उसे फूल मिल जाती है और वो इससे काफी खुश होता है। इसके बाद थाने में प्रदीप जया को लेने आता है और श्याम को ये मामला दबाने के लिए पैसे भी देता है कि अब जो यहाँ पर होगा उसमें तुम कुछ नहीं बोलोगे। फिर जैसे वहां जया आती है, प्रदीप उसे चाटा लगा देता है और कहता है कि चल अब तुझे घर पर बताता हूँ। श्याम प्रदीप को रोकता है और कहता है कि मेरा काम था जया को ढूंढना, पर अब जया की मर्जी है कि वो तेरे साथ जाना चाहती है या नहीं। जया मना कर देती है और श्याम प्रदीप को हड़का कर घर भेज देता है कि आज के बाद इसे परेशान मत करना वरना तुझे बहुत मारूंगा। फिर श्याम जया को उसकी बाकी की ज्वेलरी देता है जो उसने अपने पास जब्त कर ली थी और कहता है कि जाकर देहरादून में मन लगाकर पढ़ना। और जब वह देहरादून के लिए जा रही थी तब दीपक का दोस्त मनोहर दीपक के जरिए जया को अपने दिल की बात कहता है कि मुझे चिट्ठी लिखते रहना, क्योंकि उसे जया पसंद थी। और ये movie यहीं पर खत्म होती है। तो आप लोग अपना ख्याल रखना और ऐसे ही किसी दूसरे की पत्नी ना ले आना। मामला गौतम गंभीर हो जाता है भैया।
ये कौन है रे?